हेलो दोस्तों, Motivational Tales में आपका स्वागत है। बचपन से हम सुनते आ रहे हैं कि हमारे माँ बाप के चरणों में स्वर्ग होता है। उनकी सेवा से बड़ा कोई भी धर्म नहीं और कोई पुण्य उससे बड़ा नहीं। लेकिन न जाने क्यों बड़े होते ही हम सब भूल जाते हैं। इस कहानी को पढ़कर शायद कुछ लोगों को वह सारी बातें याद आ जाएंगी जो जाने अनजाने उनसे पिछले समय कमियां रह गई होंगी। इस कहानी का उद्देश्य पश्चाताप करवाना नहीं, बल्कि हमें सही सोच और सही अपने और अपनों के प्रति प्रेम की पहचान हो, यही है। दोस्तों, आज की कहानी का टॉपिक है माँ का श्राद्ध या दिखावा। दीदी, याद है ना, कल माँ का श्राद्ध है। हमने बड़ी पूजा रखी है उनकी आत्मा की शांति के लिए, इसलिए आपको सब परिवार सहित आना ही है। अंजलि अपनी नंद पल्लवी से फ़ोन करके कहती है। तभी पल्लवी अपनी भाभी से बोली, मैं नहीं आ सकती, आपको तो पता ही है ना कि उनको छुट्टी नहीं मिलेगी। अरे दीदी, ऐसा कैसे चलेगा? माँ जी की बेटी और उनके जमाई साथ में नहीं आएंगे तो उनकी आत्मा को शांति कैसे मिलेगी? इसलिए आप दोनों को आना ही पड़ेगा, बाकी मुझे कुछ नहीं पता। इतना बोलकर अंजलि ने फ़ोन रख दिया। इधर पल्लवी पुरानी यादों में खो गई। जब उसके पापा की मृत्यु हुई थी तभी वह अपने मायके गई थी। उस समय माँ बोली थी, तेरे पापा मुझे अकेला छोड़कर चले गए, पता नहीं किसके सहारे छोड़कर गए हैं। माँ पल्लवी के गले लगकर रोने लगी थी। उस पर पल्लवी बोली थी कि माँ, चिंता क्यों कर रही हो, सभी लोग तो हैं ना, भैया, भाभी, बच्चे सभी तो हैं, आप चिंता क्यों करती हो?
पल्लवी काफ़ी दिनों तक अपनी माँ के पास रहकर आई थी, लेकिन बाकी समय देखें तो हमेशा ज़्यादातर फ़ोन पर ही बातचीत होती थी या कभी-कभी वीडियो कॉल पर भी बातचीत हो जाया करती थी। एक दिन वीडियो कॉल पर माँ ने पूछा था, बेटा क्या बनाया है तूने? माँ, आज राजमे की सब्जी और मक्के की रोटी बनाई है, पल्लवी ने जवाब दिया। माँ बोली, अरे वाह! सब्जी का नाम सुनते ही माँ की आंखों में एक अलग सी चमक आ गई थी, जिसे पल्लवी भाप गई और हंसते हुए बोली, माँ तुम्हें भी खाने का ज़्यादा मन हो रहा है तो भाभी से बोलो ना, वह बना कर दे। तभी माँ बोली, अरे नहीं, अब इस उम्र में राजमा कहाँ बचता है, मैं तो ऐसे ही बोल रही थी। जब तुम्हारे पापा हुआ करते थे तब हफ्ते में दो तीन बार बनता था। दोनों को ही राजमा बहुत पसंद था। उस समय भाभी का नाम लेते ही जैसे माँ की आंखों से चमक गायब हो गई थी। माँ ने कॉल रख दिया। माँ को क्या हो गया है, ऐसा क्यों बोल रही थी वो? सब ठीक तो होगा ना? पल्लवी अपने आप से बातें कर रही थी। ऐसा बहुत बार खाने का जिक्र होने पर बातचीत के दौरान माँ की आंखों का भाव बदल जाता था, लेकिन ऐसा क्यों था वह समझ नहीं पाई। इसके पीछे का राज उसे उस समय समझ आया जब वह छुट्टियों में तीन दिन के लिए मायके गई थी। वहाँ एक दिन पल्लवी अपनी माँ के साथ कमरे में बैठकर गपशप कर रही थी। तभी अंजलि भाभी माँ के कमरे में आई और पल्लवी से बोली, दीदी खाना खाने चलो। चलो माँ, तुम भी खाना खा लो, पल्लवी उठते उठते बोली। अरे दीदी नहीं नहीं, माँ को क्यों तकलीफ देना, वो यहीं पर ही खाना खा लेंगी, आप चलो, अंजलि बोली। लेकिन भाभी, लेकिन लेकिन कुछ नहीं दीदी, आप चलो, माँ के घुटनों में दर्द रहता है ना, इसलिए कमरे में ही खाना खाती हैं, अंजलि स्पष्ट रूप से दबाव बनाकर बोली।
तो फिर भाभी, आप तो मेरा भी खाना यहीं पर ले आओ। माँ बेटी आज यहीं कमरे में साथ खाना खाएँगे। पल्लवी अपनी भाभी से कहती है। इस पर अंजलि कुछ नहीं बोल पाई, लेकिन पल्लवी को साफ तरीके से समझ में आ गया था कि उसकी भाभी को यह बात बिल्कुल पसंद नहीं आई। अंजलि चुपचाप से वहाँ से निकल गई और थाली में पूरी, सब्जी, रायता, अचार, मिठाई लेकर आई और माँ के लिए सिर्फ एक थाली में खिचड़ी। माँ, यह क्या है? क्या तुम वह सब नहीं खाओगी क्या? पल्लवी माँ से बोली। उतने में अंजलि बोली, अरे दीदी, माँ को यह सब हजम होता ही नहीं है, इसलिए मैं इनको सिर्फ खिचड़ी और दाल ही देती हूँ। इतना बोलकर अंजलि वहाँ से निकल गई। माँ ने अपनी प्लेट उठाई, पर माँ का ध्यान सिर्फ पल्लवी की प्लेट पर ही था। यह देखकर पल्लवी बिल्कुल सुनसी ही पड़ गई। उसने माँ के मुंह में एक पूरी का निवाला डाला, लेकिन माँ ने मना कर दिया। उस समय पल्लवी ने अपनी माँ की आंखों में वही भाव देखा था जो वीडियो कॉलिंग करते समय पहले भी वह देख चुकी थी। पता नहीं उस भाव में भाभी का डर था या बेटी के निवाले का मोह। तब भी पल्लवी ने पूरा खाना माँ को खिलाया और खुद खिचड़ी खाने लगी। जब तक पल्लवी वहाँ रुकी तब तक यही सिलसिला चलता रहा। पल्लवी खुद खिचड़ी वाली प्लेट खाती और माँ को अपनी प्लेट का खाना खिलाती। माँ के बहुतेरे मना करने के बावजूद पल्लवी जिद करके माँ को खाना खिलाती थी। भैया, कुछ दिन के लिए माँ को अपने घर ले जाती हूँ। घर जाने से पहले वे पल्लवी ने अपने भाई उदय से कहा। उदय उखड़कर गुस्से से बोला, तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है क्या? लोग क्या कहेंगे?
बेटा माँ को तकलीफ में रखता है, इसलिए माँ अपनी बेटी के घर रहने चली गई। और जाने क्या क्या बोलेंगे। अरे बाबा, सही तो बोल रहा है, माँ बेटी के घर रहती है क्या भला। तू आराम से जा अपने घर, मेरी चिंता मत कर, मैं यहाँ बहुत खुश हूँ। बेटी की बात सुनकर माँ बीच में बात काटते हुए बोली। पल्लवी ने बहुत जिद की, लेकिन माँ भी बेबस थी। पल्लवी उदास मन से अपने घर वापस आ गई। कुछ ही दिनों बाद खबर आई कि माँ अब इस दुनिया में नहीं रही। इस खबर ने सब कुछ खत्म कर दिया था। माँ कितनी तकलीफ में थी, इस बात का एहसास पल्लवी को बाखूबी था। माँ की तकलीफ में वो सहारा न बन सकी और अपनी माँ के लिए कुछ ना कर सकी। इस पीड़ा को वो सहन न कर पाई थी। माँ का कोई दूसरा बेटा भी तो नहीं था, बल्कि बेटी थी, इसीलिए माँ सब अकेले सहन कर गई। आज माँ के श्राद्ध में छप्पन प्रकार के भोग बने थे। लोगों ने उदय और अंजलि की वाहवाही करने में कोई कसर नहीं छोड़ी। दुनिया में सबसे अच्छा बेटा और सबसे अच्छी बहू के ताज से वे दोनों नवाजे जा रहे थे। माँ के स्वर्गवास के बाद इतना विचार कर रहे हैं तो माँ जब जिंदा थी तब कितनी सेवा करते होंगे दोनों। ऐसी बातें आमूमन लोग कर रहे थे। पल्लवी दुखी मन से आंखों में पानी भरे माँ की तस्वीर की तरफ बराबर देखे जा रही थी। तभी, दीदी चलो आप भी खाना खा लीजिए, अंजलि ने पल्लवी को आवाज़ दी। जब पल्लवी माँ के रूम में उसकी तस्वीर सीने से लगाकर रो रही थी। पल्लवी बोली, नहीं भाभी, मुझे नहीं खाना। लेकिन क्यों? आप खाना नहीं खाओगी तो माँ की आत्मा को शांति कैसे मिलेगी? अंजलि पल्लवी को बोली।
भाभी, जिस खाने के लिए मेरी माँ जब ज़िंदा थी, तब तरसती थी, उसके मरने के बाद दे रही हो, वो कैसे तृप्त होगी? सोच कर देखो एक बार। आज आपने पकवानों के ढेर लगाए हैं। माँ ज़िंदा थी, तब आपने उनको मनपसंद खाने के दो निवाले खिलाए होते तो माँ वैसे भी तृप्त हो चुकी होती। वही माँ का असल श्राद्ध कहलाता। बाकी ये जो भी हो रहा है, सब दिखावा और ढकोसला है। इन सब दिखावे से माँ को शांति कैसे प्राप्त होगी? और जिस घर में मेरी माँ अतृप्त ही रहकर चली गई, उस घर में मैं कैसे खाना खा सकती हूँ भला? पल्लवी चीख कर अंजलि से बोली। तभी वहाँ उदय भी पहुँच गया। भगवान की लाठी बेआवाज होती है भैया भाभी। वे जब भी किसी पर पड़ती है ना, तब जख्म बहुत गहराई तक और कभी ना भरने वाला होता है। आपके भी दो बच्चे हैं, आप भी माता पिता हो, लेकिन मैं भगवान से दुआ ज़रूर करूँगी कि जब तक आप दोनों जीवित हैं, तब तक आपको आपके बच्चे अतृप्त ना रखें। माँ ने तो अपना वनवास भोग लिया और कहीं नया जन्म लेकर मस्त होंगी, लेकिन आप दोनों की ज़िंदगी अभी बहुत बड़ी है, ध्यान रहे। इतना कहते पल्लवी रोते हुए माँ की तस्वीर सीने से लगाते हुए बाहर की ओर चल पड़ी। पीछे अंजलि और उदय दोनों शर्म से गर्दन झुकाए खड़े रहे। दोस्तों, जब तक हमारे माँ बाप या हमारे बड़ों का हम पर आशीर्वाद है, तब तक उनकी भरपूर सेवा करना, उनकी हर इच्छाओं को पूरी करना, यही असली धर्म है। उनके ना होने के बाद कितने भी छप्पन भोग बनाए, सब व्यर्थ है। माँ बाप एवं अपने बड़ों के प्रति श्रद्धा में ही असली श्राद्ध है। दोस्तों, आज की कहानी आपको अच्छी लगी हो तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और subscribe करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you.